तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ बहुत अच्छी होंगे, घर पे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं इंग्लिश 100 मार्क्स के VVI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को बताने वाला हूं, जो पोएट्री सेक्शन से होगा। पोएट्री सेक्शन से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं और टोटल मैं 30 क्वेश्चन को कवर करूंगा और मैं उम्मीद करता हूं कि इस 30 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन हर हाल में बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से रट ही जाइए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिए और 1 लाख जल्दी से सब्सक्राइबर पूरा कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पोएट्री सेक्शन का। इन सारे क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से याद ही कर जाइए। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, dash has been described as a metaphysical poet. इनमें से किस पोएट को मेटाफिजिकल पोएट कहा जाता है? Kamala Das, John Donne, T S Eliot और वाल्टर डेला मेयर। आप लोग वीडियो के अंत में ज़रूर बताइएगा कि इस 30 क्वेश्चन में से आप लोग कितने क्वेश्चन का सही सही आंसर दे पाए हैं। तो सही आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, मेटाफिजिकल पोएट हम लोग जॉन डॉन को कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है Mungo Jerry and Girdlebone are also, यानी कि ये जो मुंगो जेरी है या फिर गिर्लबॉन है ये किसका प्रकार है? तो ये जो है सो आपको ऑप्शन दिया हुआ डॉग्स, बर्ड्स और कैट्स और रैट्स। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा cats. Macavity the mystery cat से ये क्वेश्चन जो है सो लिया गया हुआ है और आपको ये क्वेश्चन 2018 के बोर्ड एग्जाम में भी जो है सो पूछा जा चुका है। चलिए तो अगला क्वेश्चन है, Whispering neighbours left and right is a line from the poem. ये जो लाइन है whispering neighbours left and right, ये लाइन कहाँ से लिया गया हुआ है? चार ऑप्शन दिया गया हुआ है, epitaph, song of myself, now the leaves are falling fast और ए स्नेक। तो सही आंसर हो जाएगा now the leaves are falling fast. अगला क्वेश्चन है, leaves of grass is written by. Leaves of grass किनके द्वारा लिखी गई है? John Donne, Rupert Brooke, Walt Whitman और महात्मा गांधी। ये क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर में भी 2021 के मॉडल पेपर में भी क्वेश्चन ये पूछा गया हुआ है। तो लीव्स ऑफ ग्रास लिखा गया हुआ है वाल्ट विटमैन के द्वारा, यानी कि सही आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the prams are dash. Prams जो है यानी कि जो बच्चे की जो गाड़ी होती है वो क्या होता है? रनिंग, स्टैंडिंग, रोलिंग और स्लीपिंग। तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा रोलिंग। बच्चों की जो गाड़ी होती है वो लुढ़कती है, तो सही आंसर सी हो जाएगा। Sweetest love I do not go is dash. Sweetest love I do not go किस तरह की कविता है? डिडेटिक पोयम है, एन एलर्जिक, एलर्जिकल पोयम है या फिर ए लव पोयम है या स्वीट पोयम है? तो सही आंसर हो जाएगा ए लव पोयम, यानी कि सी हो जाएगा।
Macavity is full of, Macavity पूरी तरह से क्या है? हैप्पीनेस, सैडनेस, लोनलीनेस यहाँ पे होगा या फिर डिसिटफुलनेस। तो बात याद रखना है, ये जो मैकाविटी है ना वो पूरी तरह से डिसिटफुलनेस है। 2019 के बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सही आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। Autumn is season of mellow dash, autumn season जो है वो क्या है? Fruitfulness, no rain, no fire या लीफलेस। तो सही आंसर ए हो जाएगा, फ्रूटफुलनेस। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ बढ़ते हैं। Rupert Brooke was dash poet. Rupert Brooke कौन से पोएट है? War poet, sad poet, metaphysical poet या चिल्ड्रंस पोएट। तो आप लोग को टिक लगाना है वार पोएट पे, रूपर्ट ब्रुक जो है सो वार पोएट है। The soldier is dash, the soldier क्या है? सॉन्ग है, सोनेट है, ओड है या फिर फ्री वर्स है। तो the soldier आप सबको मालूम होनी चाहिए, सोनेट है, क्योंकि इस कविता में 14 लाइन जो सो दिया गया हुआ और 2 स्टेंजा में ही डिवाइडेड है। तो सही आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Macavity is odd widely dash. Macavity देखने में कैसा है बाहर से, या तो वो है क्या? रिस्पेक्टेबल, बहुत ज़्यादा सम्मानित है। सही आंसर बी हो जाएगा। 2020 एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। The tone of the poem an epitaph means to the, ये जो एन एपिटाफ है, एन एपिटाफ जो कविता है, जो पोएम, उसका टोन क्या है? क्या हैप्पी है, मेलानकली है, रोमांटिक है या फिर वार है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मेलानकली, यानी कि बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है dash waterfall could bless the travellers passing through that that way. तो वो कौन से वाटरफॉल जो है एक ट्रैवलर को ब्लेस करेगा? वाइट, येलो, रेड और फिर ब्लैक। तो सही आंसर ए हो जाएगा, वाइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 14, and what I assume you shall assume is taken from the poem. ये किस कविता से ये लाइन ली, ली गई हुई है? तो ये ली गई हुई है सॉन्ग ऑफ my self से, यानी कि सही आंसर ए हो जाएगा। An epitaph is written by John Keats, John Donne, Kamala Das या फिर वाल्टर डिलामेयर। तो आप सब जानते होंगे एन एपिटाफ जो कविता लिखी गई है वो वाल्टर डिलामेयर के द्वारा, यानी कि सही आंसर डी हो जाएगा। Macavity's powers of limitation would make dash austere, saint, fakir, devil या मैड। तो मैकेविटी के जो ऊपर उड़ने की जो क्षमता है, ताकत है, वो एक फ़कीर को भी परेशान करके उलझन में डाल दिया। सही आंसर बी हो जाएगा। Daruwalla got Sahitya Akademi award in, Daruwalla को साहित्य अकादमी अवार्ड कब मिला? 1985, 1984, 1986 या फिर 1980। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बी, 1984। अगला क्वेश्चन है he lifted his head from his drinking as cattle do is written by, ये लाइन किन के द्वारा लिखी गई है? चार ऑप्शन है, T S Eliot, D H Lawrence, Rupert Brooke या जॉन डॉन। तो सही आंसर हो जाएगा बी, ये जो है सो स्नेक चैप्टर से लिया गया हुआ है। इस बार के आपके मॉडल पेपर में भी ये क्वेश्चन है। John Keats is dash, John Keats कौन से पोएट है? Metaphysical poet, romantic poet, classical poet या फिर ओल्ड पोएट। तो जॉन कीट्स को हम लोग रोमांटिक पोएट के नाम से जानते हैं। रोमांटिक पोएट उसको कहते हैं जो अपनी कविता प्राकृतिक पे लिखते हो, नेचर पे लिखते हो।
The word eternal means, eternal का मतलब क्या होता है? Forever, sometimes, at times, every times. तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा four time, sorry forever, यानी इटर्नल का मतलब होता है हमेशा के लिए, फॉर एवर यानी कि ए हो जाएगा। Macavity is an dash, Macavity क्या है? एक नहीं आउट लॉ है या फिर क्रिमिनल्स है या लूटर है या नन ऑफ these है। तो यहाँ पे आउट लॉ हो जाएगा, यानी कि अपराधी जो अपराध किया हो एक नहीं तो आउट लॉ उसको कहते हैं जिसको अपराधी घोषित किया गया हो, सही आंसर ए हो जाएगा। The poet sees the red hot dash, poet देखते हैं क्या? तो आग का अंगारा, लाल आग का अंगारा, यानी कि यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? इम्बर्स हो जाएगा, यानी कि ए हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है in dash according to the poem snake black snakes are considers, यानी कि किस आ, कहाँ जो है वो इस आ, कहाँ ये माना जाता है कि जो ब्लैक स्नेक होता है आ, वो जो है सो इनोसेंट होता है। आ, तो वहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ये आ, सिसिली, सिसिली में ये बातें मानी जाती है कि जो आ, ब्लैक स्नेक होता है ना वो इनोसेंट होता है, उसके अंदर जहर नहीं पाया जाता, यानी कि सही आंसर यहाँ पे भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है the poet makes us aware of the inhuman condition of dash life. Poet जो हम लोग को सावधान बनाते हैं अमानवीय कंडीशन, कौन से कंडीशन है वो? तो वो मॉडर्न लाइफ है, सही आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है Macavity is called dash, Macavity कहलाता है कौन सा पाव? तो वो हीडन पाव कहलाता है। 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ए हो जाएगा। मैकेविटी से पोयम से बहुत ज़्यादा जो सो क्वेश्चन रहता है, इसलिए मैकेविटी का जो पोयम है उसको अच्छे से आप लोग देखिएगा। और टी एस इलियट के बायोग्राफी से बहुत कम क्वेश्चन रहता है, अगर क्वेश्चन रहेगा तो बस ये कि टी एस इलियट क्या सेंचुरी के राइटर थे, पोएट थे, या फिर उनको कौन सा अवार्ड जो है सो मिल चुका है। The snake looked at the poet dash, snake जो है पोएट की तरफ देखता है, कैसे देखता है? तो वैगली देखता है, साफ तौर पे नहीं देखता है। The phrase a king of exile in the poem snake stands for, ये जो एक फ्रेज लिखा लिया गया वो है किंग ऑफ एग्जाइल यानी दूसरी धरती का जो राजा है एक नहीं, वो स्नेक में चैप्टर में किसके लिए यूज़ किया गया हुआ है? तो वो स्नेक के लिए यूज़ किया गया हुआ, यानी कि सही आंसर सी हो जाएगा। There is a house now far away where once I received love, ये लाइन कहाँ से लिया गया हुआ है? तो माई ग्रैंड मदर हाउस से, यानी कि सही आंसर बी हो जाएगा। She noticed a dash behind the door of the bedroom, तो वो नोटिस करती है कमला दास एक डॉग को, सही आंसर जो है सो सी हो जाएगा। तो ये 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे, इसको आप लोग अच्छे से याद ही कर लीजिएगा। भी भी आई ये क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।